नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आप लोगों के बहुत समय से बार बार मैसेज और ईमेल मिल रहे थे, व्हाट्सएप पे आपके संदेश आ रहे थे कि साल 2024 का राशिफल कब आने वाला है और साल 2024 को शुभ बनाने के लिए क्या उपाय करना चाहिए। तो आज मैं आपके लिए 12 राशि का राशिफल लेकर के आया हूं। वार्षिक राशिफल मैं आपको बताऊंगा और विस्तार से मैं आपको समझाऊंगा कि पूरे साल में आपको कौन-कौन से छोटे-छोटे उपाय करने चाहिए जिससे आपका नया साल शुभ हो सके। तो आइए जानते हैं नए साल के बारे में। नया साल आने ही वाला है और हर व्यक्ति चाहता है कि नए साल की शुरुआत शुभ हो, पूरा साल अच्छा से अच्छा बीते। जो काम पिछले साल नहीं हो पाए, किसी का प्रमोशन रुक गया, किसी के विवाह में बाधा आ गई, किसी को नया घर खरीदना था उसमें विघ्न आ गया, तो हर व्यक्ति चाहता है कि उसके जीवन में उन्नति और प्रगति के काम इस नए साल में अवश्य हो जाएं, उनको बड़ी सफलता मिले। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार साल 2024 में कई ग्रहों की स्थिति में बदलाव होने का योग दिखता है, जिससे हर राशि के जातक के जीवन में कुछ बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। उसका अनुभव आपको करना पड़ेगा। साल 2024 में शनि, राहु, गुरु और केतु के समेत कई और ग्रहों के जो बदलाव होंगे वो राशि के लोगों को काफी हद तक प्रभावित करेंगे। ये बड़े ग्रहों के प्रभाव जो होते हैं वो हर राशि के जातक को, किसी को शुभ, किसी को अशुभ, किसी को बहुत ज्यादा, किसी को थोड़ा, किसी को कम, ऐसा करके वो मिलता जरूर है। अगर आप सोचें कि ट्रांजिशन हो रहा है, ग्रह परिवर्तन हो रहा है और उसका प्रभाव आपके जीवन में नहीं आएगा, तो ये गलत है। शनि अपनी स्वराशि कुंभ राशि में ही विराजमान रहेंगे। इसके साथ ही गुरु मई में स्वराशि मेष से निकलेंगे। इसके अलावा राहु, मीन और केतु कन्या राशि में विराजमान रहेंगे। ग्रहों की स्थिति के हिसाब से नया साल कुछ राशियों को बहुत बड़ा लाभ भी दे सकता है। अपार सफलता के साथ धन लाभ, सुख समृद्धि, उन्नति के योग भी आपके लिए बनते हैं। तो आइए विस्तार से जानते हैं कि साल 2024 मेष राशि से लेकर के मीन राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। ग्रहों की स्थिति ऐसी रहेगी जिससे वर्ष की शुरुआत आपके लिए शुभ होगी और अनुकूल रहने वाली है। देवगुरु बृहस्पति एकादश भाव में विराजमान होकर के अनेक प्रकार की सफलताएं आपको प्रदान करेंगे। आर्थिक रूप से ये बहुत मजबूती प्रदान करेंगे। इस साल आपके लिए वाहन सुख प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। साथ ही आपको पैतृक संपत्ति की प्राप्ति होगी। अगर परिवार में पैतृक संपत्ति को लेकर के कोई वाद विवाद की स्थिति चल रही थी तो वो भी आपके पक्ष में सुलझे, ऐसी स्थिति आपके लिए बनती है। प्रेम संबंधों में भी आप आगे बढ़ते हुए दिखाई देते हैं। वैवाहिक संबंधों में समस्याएं जो चल रही थी उनमें कमी आएगी। शनि भाग्य के स्वामी होकर के भाग्य स्थान में रहकर आपके भाग्य की वृद्धि करेंगे, जिससे आपके रुके हुए कार्य बनने लग जाएंगे। साथ ही आपको कोई नई डील से लाभ प्राप्त हो, इसका योग भी आपके लिए दिखाई देता है।
आपको सफलता की प्राप्ति होती दिखाई देती है। नई योजनाओं पर काम करने के अवसर आपको मिलेंगे। यदि आप किसी नए कारोबार की शुरुआत करना चाहते थे और पहले उसमें विघ्न बाधा आ रही थी तो अब प्रयास करने में आपको उसमें ज्यादा दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा और आपका काम जो है वो बहुत आसानी से आरंभ हो जाएगा। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। राहु और केतु आपके दशम और चतुर्थ भाव में रहेंगे, जो शारीरिक रूप से समस्याएं दे सकते हैं। पारिवारिक जीवन में भी अशांति रहेगी। पूरे साल शनि की तीसरी दृष्टि आपके आय भाव पर पड़ती रहेगी, इससे आपकी आय अच्छी रहेगी। और सबसे खास बात यह है कि आप बचत करने में सफल हो पाएंगे। बहुत दिन से आप प्रयास कर रहे थे कि कुछ सेविंग्स हो, आप कर नहीं पा रहे थे, पैसा आता था खर्च हो जाता था, लेकिन अब जो आप मेहनत करेंगे, जो पैसा कमाएंगे, उसका कुछ हिस्सा आप बचा भी पाएंगे। ज्यादातर पैसे आपकी यात्राओं पर खर्च होंगे। साल की शुरुआत में गुरु आपको बेहद आगे बढ़ाने की संभावनाएं दे रहे हैं। विद्यार्थियों के लिए यह वर्ष बहुत ही अहम और महत्वपूर्ण रहने वाला है। परीक्षा और प्रतियोगिता में उम्मीद से बेहतर परिणाम आपको प्राप्त होंगे। आपके लिए उच्च शिक्षा की परिस्थितियां बनेंगी। करियर में आपके विचारों से लोग प्रभावित होंगे। व्यक्तिगत जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन में सामंजस्य बना रहेगा। परिवार का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। संतान से संबंधों में मधुरता आएगी। सेहत का खास ध्यान रखें। आपको सांस की समस्या और घबराहट जैसी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, तो उससे आपको सचेत रहना होगा। वर्ष 2024 में आपको नए आर्थिक निवेश से लाभ मिलने की स्थिति दिखाई देती है। तो आइए जानते हैं कि मिथुन राशि वाले जातक लोगों को क्या उपाय करना चाहिए जिससे आपका साल बहुत ही खास हो जाए। गणेश अथर्वशीर्ष का हो सके तो आपको नियमित पाठ करना चाहिए। ये आपको आगे बढ़ाने के लिए बहुत मदद करेगा। इसका चमत्कार मेरा खुद अनुभव किया हुआ है। बकरी का दान करना चाहिए। रात को मूंग भिगो करके सुबह उसको अपनी अंजलि से लेकर के गाय को या जानवरों को खिलाएं तो बहुत बेहतर होता है। मांसाहार के सेवन और प्रयोग से आपको दूर रहना चाहिए। अपनी बुआ का आदर सम्मान करें। साबुत मूंग की दाल स्वयं न खाएं। गले में तांबे का सिक्का धारण करें। तांबे के टुकड़े में सुराख करके बहते हुए जल में उसे आपको प्रवाहित करना चाहिए। राहु केतु की शांति करवाएं और करियर में उससे आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। विष्णु पूजा, लक्ष्मी पूजा या गुरु पूजा से आर्थिक उन्नति के रास्ते खुलेंगे। शनिदेव की पूजा आराधना किसी तीर्थ स्थल पर करवाते हैं तो इससे भाग्य आपका मजबूत होता है। तामसिक भोजन का परित्याग करें और मछलियों को कैद से मुक्त करें। दमे की दवा अस्पताल में आपको मुफ्त में वितरण करानी चाहिए। माता की पूजा करें और 12 वर्ष से छोटी कन्याओं का आशीर्वाद आपको प्रयोग लेना चाहिए। बेल्ट का प्रयोग आपको करने से बचना चाहिए क्योंकि वो चमड़ा होता है तो वो आपके लिए शुभ नहीं है। फिटकरी से दांत साफ करना चाहिए। सूर्य के संबंध में कुछ उपाय करेंगे, कुछ उपचार करेंगे। गायत्री मंत्र का जाप करना, सूर्य देवता को जल देना तांबे के पात्र से, तो ये आपको बहुत अच्छा लाभ देगा। बुधवार के दिन खड़ी मूंग की दाल का आपको दान करना चाहिए और किसी सुहागिन स्त्री को सुहाग की सामग्री का आप दान करें। नियमित रूप से सफेद गाय को हरी घास खिलाने से घर परिवार दोष मुक्त रहता है। खासतौर पर घर के वायव्य कोण में, यानी घर के उत्तर पश्चिम दिशा में अगर आप धन रखते हैं, पैसा रखते हैं, तो इससे आपको बहुत अच्छा लाभ मिलता है। आशा करता हूं कि साल 2024 का वार्षिक राशिफल और उपाय आप सभी लोगों को बहुत पसंद आया होगा। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस को देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका आने वाला वर्ष ढेरों खुशियों से भरा हो, असीम सुख और संपन्नता आपके जीवन में लेकर के आए। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण, जय महाकाल।